कैमरा फ्रेंडली कैसे हो, दो तीन पॉइंट मैं बताऊंगा, उसको फॉलो कर public में बात हम कैसे करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो अभी जो है ना टाइम हुआ है छः बज के अंठावन मिनट और दिन है फ्राइडे का। तो आज का वीडियो में मैं किस टॉपिक पे बात करता हूँ वो थंबनेल और टाइटल से तो पता चल गया है। तो उससे पहले कुछ बातें हैं जो आपसे करनी है, वो ये कि कल से जो यानी कि दो तारीख से मैं जो है ना एक चैलेंज लिया हूँ कि तीस दिन में तीस व्लॉग या वीडियोस बोल लो वो आपके साथ शेयर करने वाला हूँ यूट्यूब पे। सो डेली जो ये व्लॉग है ना आठ बज के ग्यारह मिनट पे आपको चैनल पे मेरे दिख जाएगा। एनी how, सो आप लोग अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लो और वो जो वीडियोस आएंगे तो उस पर अपना प्यार दुलार सब कुछ बताना। तो चलिए आप चलते हैं हम अपने टॉपिक की तरफ। तो हमारा टॉपिक है कि <clears throat> Vlog kaise banaye। Vlog kaise banaye ये सिंपल सा टॉपिक लग रहा है आपको, लेकिन जब आप रियलिटी में उतरोगे, जब आप इस पे काम करने के लिए उतरोगे, मेरा मतलब है कि जब आप व्लॉग बनाने के लिए उतरोगे तब आपको पता चलेगा कि हाँ ये बहुत ही टफेस्ट काम है। टफेस्ट काम क्यों है? अगर आप कैमरा फ्रेंडली नहीं हो और public में आपको क्या है शर्म आता है, लाइक आपको ही क्या, कभी-कभी मेरे को भी शर्म आता है। तो ये सबसे हम कैसे बचे, इस वीडियो में हम क्या है बात करने वाले हैं। अभी देखो मैं जो है ना अपने छत पे वीडियो शूट कर रहा हूँ तो मैं बहुत ही ईजिली वीडियो बना लूँगा, या कोई भी आप भी अपने छत पे या रूम में अगर वीडियो बनाओगे तो बहुत ईजिली बना लोगे। लेकिन व्लॉग का मतलब ये नहीं कि आप अपने घर में ही बनाओगे या घर की चीज़ें ही आप बताओगे, शेयर करोगे। आपको मार्केट में भी जाना होगा और <clears throat> कैमरा के सामने हमें किस तरीके से बिहेव करना, किस तरीके से बात करना, वो भी चीज़ बहुत ज़रूरी हो जाती है। अब ये तो नहीं है कि जैसे हम फ्रेंड्स के साथ मिलते हैं उल्टा सीधा रफ लैंग्वेज यूज़ करते हैं वैसे हम व्लॉग में यूज़ करें। दो तीन पॉइंट मैं बताऊंगा, उसको फॉलो करोगे तो धीरे धीरे आप भी क्या है उसके हैबिट में आ जाओगे। जाहिर सी बात है कि फर्स्ट टाइम सबको अजीब सा लगता है। तो सबसे पहली बात, कैमरा फ्रेंडली कैसे हो। कैमरा फ्रेंडली का मतलब डीएसएलआर वगैरह कैमरा नहीं, आप फ़ोन से अगर व्लॉग शूट कर रहे हो तो उससे फ्रेंडली किस तरीके से हो। तो आपको जो है ना जिस तरीके से आप अपने दोस्त से बात करते हो, लाइक कोई फ्रेंड से बात करते हो तो वो बात करने के टाइम पे ना ही आपको शर्म आती है, ना ही आपको सोचना पड़ता है कि मैं क्या बात करूँ नहीं करूँ। जो आता है जैसे आता है, जो टॉपिक चल रही होती है उससे आप बात करने लग जाते हो। तो सेम वैसे ही आपको फ़ोन को जो है ना अपना दोस्त मानना होगा, एक नॉन लिविंग थिंग दोस्त मानना होगा। क्योंकि जब हम दोस्त से बात करते हैं तो उसका रिप्लाई कुछ ना कुछ तो आता है, लेकिन फ़ोन तो कोई रिप्लाई करेगा नहीं। तो इसलिए नॉन लिविंग थिंग दोस्त समझ के अपनी बातें शेयर कर सकते। फ़ोन को अपना फ्रेंड मानना है, फ़ोन हो, कैमरा हो, कोई भी गैजेट हो जिससे आप वीडियो शूट कर रहे हो उस, आ, उसे आपको फ्रेंड मानना होगा। और उसी तरीके से आप <clears throat> जिस टॉपिक पे व्लॉग या वीडियोस बना रहे हो आपको बात करते हुए जाना है। तो इससे क्या है, आपको जो बोलने में परेशानी नहीं होगी और आप क्लियरली जो भी बात रखना चाहोगे वो आसानी से रख लोगे। हाँ तो दूसरा पॉइंट क्या है कि public में बात हम कैसे करें, क्योंकि जब भी हम मोबाइल निकाल के इस तरीके से हम बात करते हैं तो बहुत सारे लोग जो है ना हमें घूरने लगते हैं और वो घूरने की वजह से हमारा ध्यान उनकी तरफ जाता है और हम जो बोलना चाह रहे हैं वो हम बोल नहीं पाते और हमें क्या है शर्म आने लगती है। बहुत ऐसी जगह पे हम घूमने जाते हैं जहाँ पे public बहुत ज़्यादा रहती है और वहाँ पे दिखाने का भी बहुत ज़्यादा रहता है। तो उसमें क्या होता है कि जब public हमको देखती है तो आ, अपना जो माइंड होता है वो क्या हो जाता है, अपने काम रास्ते से भटक जाता है। समझो कि यार वो देखो वो मेरे को देख रहा है, अरे वो मेरे को देख रहा है, अरे वो मेरे को देख रहा है, और वो जब हम ये चीज़ सोचते रहते हैं ना तो हम बोलने का कुछ और निकल कुछ जाता है। जैसे हम पॉइंट एक बोल रहे हैं कि public में वीडियो कैसे बनाए, ठीक, तो ये तो एकदम फ्लुएंटली हम बोल दिए, लेकिन कैमरा के सामने जब सारे लोग देखते हैं तो वो बोलने में हम क्या हो जाते हैं, लड़खड़ा जाते हैं। तो इसका हम एक ही एग्जांपल देंगे कि मान के चलो कि आप जो है ना वीडियोस नहीं बना रहे हो, आपकी कोई दुकान है, आपकी क्या है, कोई दुकान है, वो मेन मार्केट में है, तो वहाँ पे आप बहुत ही ईजिली जाके सामान वगैरह सेल करते हो, कस्टमर से बात बात कर लेते हो कर लेते हो, तो वो एक काम हुआ, वो आपका मेंटालिटी में सेट है कि ये काम है, ये हम मेरे को करना है, public देखे क्या करे उससे हमको मतलब नहीं है। तो व्लॉग को भी आपको एक काम की तरह ही लेके चलना, लेके क्या चलना है, ये एक काम ही है। जो लोग यूट्यूबर्स या व्लॉग वीडियोस वगैरह बनाते हैं वो भी उसके लिए क्या है, काम है। और का, जब हम कोई काम करते हैं उसमें नहीं शर्माते तो फिर हम वीडियो बनाने में क्यों शर्माएं। इसको भी एज ए एक काम लेके चलते हैं। लोगों का काम क्या है, देखना घूरना, वो आपस में comment भी कर रहे हैं तो करने दो। दूसरी बात ये चीज़ माइंड में डालना है कि ना आप उनको जानते हो ना वो आपको जानते। एक 10-15 मिनट आप जितनी देर वहाँ पार्क में या कहीं भी घूमने वाली जगह पे रहोगे, वहाँ पे 10-15 मिनट आप एक दूसरे को देखोगे, मिलोगे, उसके बाद वो कहाँ और हम कहाँ। तो ये चीज़ माइंड में रख के अपना काम करते रहना है। ये बातें जो है ना सुनने में बहुत आसान लगती होगी, अरे हाँ हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन जब आप इसको प्रैक्टिकल करके देखोगे ना तब पता चलेगा। क्योंकि अभी मैं जितना public में कभी बोल लेता हूँ या व्लॉग बना लेता हूँ, तो ये नहीं कि मैं शुरू में भी ऐसा ही रहा हूँगा, मेरे को बहुत सोच समझ के करना पड़ता है। पहले इधर उधर देख लेता हूँ तो कोई है कि नहीं, कोई देख तो नहीं रहा है। वो आता है जब आप करना स्टार्ट करोगे, शुरू करोगे, तभी तो वो उसकी हैबिट होगी। अब ये सोच सोच के आप शुरू ही नहीं कर रहे तो उसकी हैबिट किस तरीके से होगी। तो ये था अपना दूसरा पॉइंट कि public में हमें Vlog कैसे बनाना है।
और लास्ट पॉइंट बोलना चाहूँगा जो अक्सर मेरे साथ हो जाता है, वो क्या कि आप कहीं भी घूमने जाते हो तो उसके बारे में क्या है अच्छे से नॉलेज पहले ले लिया करो, क्योंकि किसी भी चीज़ के बारे में नॉलेज होगा तभी हम अच्छे से बात कर पाएंगे। और मेरे साथ अक्सर होता है, आ, मतलब क्यों ऐसा होता है कि मैं सोच के नहीं जाता हूँ कि मेरे को व्लॉग बनाना है। अगर मैं सोच के जाता तो मैं वो टॉपिक पे उसके बारे में कुछ ना कुछ जानकारी ले लेता, नहीं सोच के जाता हूँ वहाँ पे जाने के बाद फिर अरे क्या बोलना है, इसका इतिहास क्या है। अब सपोज किसी किले के बारे में या किसी पार्क के बारे में, अरे इसको किसने बनाया, कितना लगा, और भी चीज़ें हैं जो सही तरीके से नहीं प-, आ, बता पाता हूँ। तो ये चीज़ को मैं भी थोड़ा थोड़ा इम्प्रूवमेंट कर रहा हूँ कि कहीं भी जाने से पहले उसके बारे में अच्छे से जान लें। अगर आपको गूगल पे नहीं मिल रहा है तो इससे पहले देखें कि कोई कोई व्लॉगर गया है, या अगर कोई व्लॉगर गया तो उसमें देखिए कहीं वो कुछ पॉइंट्स बोला होगा जो आपको याद ना हो और वो वीडियोस देखने के बाद वो पॉइंट्स पता चल जाए। तो ये दो तीन बात आपको स्टार्टिंग में जो है ना क्या है माइंड में रख के उसके बाद वीडियो बनानी चाहिए। तो ये तीन पॉइंट्स था, आप लोगों ने देख लिया। तो चलो मिलते हैं किसी और वीडियोस में, व्लॉग में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और अपना प्यार वगैरह चैनल पे बनाए रखें।